Good evening students, Good evening, sir. God bless you all और welcome to my YouTube channel Baloni sir commerce classes में आपका स्वागत है। और मैं आपको पढ़ा रहा हूँ basic accounting terms और चैप्टर नंबर 2 है टी एस ग्रेवाल का मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। और इससे प्रीवियस चैप्टर पार्ट 1 मेरा one shot video upload है यूट्यूब पे, और जिन स्टूडेंट्स को कहीं भी प्रॉब्लम्स आती है तो प्लीज जाके जरूर देखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग है और one shot videos बन रही हैं। और अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो प्लीज यार लाइक जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। रात को 9 बजे मेरी एक वीडियो जरूर आती है। तो आज स्टार्ट करते हैं टॉपिक हम basic accounting terms का। ये हमारी क्या है, accounting की डिक्शनरी है। accounting की डिक्शनरी हमें क्या कहती है, जो टर्मिनोलॉजी हम यूज करते हैं accounting को बनाते समय, अकाउंट्स को बनाते समय, तो इन टर्मिनोलॉजी का हमारा यूज होता है, उनको हम यूज करेंगे इसमें। तो कुछ चीजें इनके अलग-अलग मीनिंग्स होते हैं, तो आपको यहाँ समझना होगा उनका मीनिंग क्या है। तो पहला आता है एंटिटी। पहला क्या आता है, एंटिटी। एंटिटी कहते हैं बिजनेस का वो प्लेस जहाँ पे हम अपना बिजनेस चला रहे हैं, जहाँ पे हम अपनी सर्विसेज दे रहे हैं, सामान को बेच रहे हैं, खरीद रहे हैं, वो सब किस में आता है, एंटिटी में। जैसे मैं अपना इंस्टीट्यूशन चला रहा हूँ तो ये भी मेरा एंटिटी माना जाएगा। जैसे रिलायंस इंडस्ट्री, जहाँ पे रिलायंस का इंडस्ट्री का सामान खरीदा जा रहा है, बनाया जा रहा है, बेचा जा रहा है, वो उसका एंटिटी माना जाएगा। रिलायंस, आईटीसी या किसी भी कंपनी का ले लो, या जैसा स्कूल में आप पढ़ रहे हो वो भी एंटिटी है, जहाँ पे वो सर्विसेज आपको प्रोवाइड की जा रही हैं, वो सब एंटिटी। एंटिटी वो प्लेस होता है जहाँ पे ये बिजनेस चलाया जाता है। ये भी एक इकोनॉमिक यूनिट्स होती हैं, इकोनॉमिक एक्टिविटीज की जाती है, कोई सोशल वेलफेयर नहीं होता, इसलिए इसको हम कहते हैं एंटिटी। नेक्स्ट आता है हमारा बिजनेस ट्रांजेक्शन। बिजनेस ट्रांजेक्शन की बात करूं तो बिजनेस की जो ट्रांजेक्शन्स होती हैं वो हमारी दो तरह की होती हैं, एक कैश ट्रांजेक्शन होती है, एक क्रेडिट ट्रांजेक्शन होती है। कैश ट्रांजेक्शन जहां लेन देन जितना भी है खरीदा और बेचा जाता है, सर्विसेज जो भी दी जाती है कैश में दी जा रही है तो कैश ट्रांजेक्शन। जब वही ट्रांजेक्शन हम क्रेडिट करते हैं, उनकी पेमेंट नहीं करते, नॉन कैश होती हैं, तो वो बन जाती है हमारी नॉन कैश ट्रांजेक्शन। क्लियर है? और कोई डाउट्स, किसी को कोई कंफ्यूजन है तो पूछ सकते हो। तो केवल बिजनेस ट्रांजेक्शन में मॉनेटरी टर्म्स वाली ट्रांजेक्शन को ही रिकॉर्ड करते हैं। जो नॉन मॉनेटरी ट्रांजेक्शन होती है जिनका हम मॉनेटरी में कन्वर्ट नहीं कर सकते, उन ट्रांजेक्शन को भी हम रिकॉर्ड नहीं कर सकते। ठीक, ऐसी ट्रांजेक्शन मैंने आपको बताई थी, दो तरह की ट्रांजेक्शन होती है, एक हमारी कैश ट्रांजेक्शन होती है, एक हमारी होती है क्रेडिट ट्रांजेक्शन। नेक्स्ट आता है हमारा अकाउंट। अकाउंट में आपको इससे तो डिटेल में आगे आप पढ़ोगे ही पढ़ोगे। बेसिकली यहाँ पे अकाउंट का जो मीनिंग बताया गया है वो बताया गया हर एक व्यक्ति जो भी ट्रांजेक्शन हमारे बिजनेस में हो रही है सबके सेपरेट अकाउंट्स बनाए जाएंगे। इनको लेजर भी कहते हैं आप। जैसे जितने भी ट्रांजेक्शन है, सेल्स का अलग लेजर बनेगा, परचेज का अलग बनेगा, सैलरी का अलग, रेंट का अलग, कमीशन का अलग, इन सबके लेजर्स अलग अलग बनाएंगे। जो भी ट्रांजेक्शन जो भी हमारे बिजनेस में यूज हो रही है सबके अलग अलग लेजर बनाएंगे। एसी खरीद रहे, एसी का अलग लेजर बनाओगे, फैन खरीदा, फैन का अलग लेजर, फर्नीचर खरीदा, फर्नीचर का अलग लेजर, गुड्स परचेज किए, परचेज का अलग लेजर, सेल किए, सेल का अलग लेजर, परचेज रिटर्न आ रहा है, परचेज रिटर्न का लेजर, सेल्स रिटर्न हो रही है, सेल्स रिटर्न का लेजर, कितनी सैलरी पे की, सैलरी का लेजर, कितना रेंट पे किया, रेंट का लेजर, यानी कि हर एक का अकाउंट्स अलग अलग बनाया जाता है। नेक्स्ट क्या आता है, कैपिटल। वो अमाउंट होता है जो प्रोप्राइटर अपने बिजनेस में बिजनेस स्टार्ट करते समय लगाता है।
ठीक है, प्रोप्राइटर अपने बिजनेस में बिजनेस स्टार्ट करते समय जो भी अमाउंट इन्वेस्ट करता है वो बन जाती है हमारी कैपिटल। अब कैपिटल बीच में अगर वो एडिशनल के रूप में लगा रहा है तो वो एडिशनल कैपिटल होगी, पर वो कैपिटल नहीं मानी जाएगी, वो एडिशनल कैपिटल होगी, उसको हम कैपिटल में ऐड कर देंगे। ठीक है, तो कैपिटल ये तो अपने accounting इक्वेशन भी पढ़ी थी, accounting इक्वेशन में मैंने बताया था asset is equal to liability plus capital या capital is equal to assets minus liability. Next drawings आती है। ड्राइंग्स क्या होती है? एक प्रोप्राइटर अपने पर्सनल यूज के लिए गुड्स में या कैश में बिजनेस से विड्रॉ कर रहा है। ठीक है, एक प्रोप्राइटर कौन होता है? बिजनेस का मालिक होता है। अगर वो अपने बिजनेस में जो गुड्स हैं या कैश है वो विड्रॉ कर रहा है अपने पर्सनल यूज के लिए, <coughs> वो क्या मानी जाएगी? ड्राइंग्स। जैसे मेरी एग्जांपल ले लेता हूँ, मालिक को मेरी वाइफ ने कहा कि बच्चों की स्कूल की फीस सबमिट करनी है, मुझे उसके लिए बीस हज़ार रुपये चाहिए, तो मैं अपने बिजनेस से बीस हज़ार रुपये विड्रॉ करके अपने बच्चों की स्कूल की फीस सबमिट करा रहा हूँ, तो ये मेरा पर्सनल खर्चा है, ये बिजनेस का खर्चा नहीं है, तो ये ड्राइंग्स मानी जाएंगी। समझ में आ गया? ठीक है, मान लेते हैं मेरा जनरल स्टोर है, मेरी वाइफ ने कहा सुनो घर के लिए ना सामान लेके आओ, ये राशन खत्म हो गया, तो मैं पड़ोस की दुकान से थोड़ा लाऊंगा, अपनी दुकान से लाऊंगा। तो मैंने अपने बिजनेस से अपने पर्सनल यूज के लिए गुड्स विड्रॉ किए हैं, तो वो क्या माना जाएगा? ड्राइंग्स। तो ड्राइंग्स को सिंपल एक लैंग्वेज में वन लाइन में अगर हम कहते हैं कि एक प्रोप्राइटर अपने बिजनेस में गुड्स या कैश विड्रॉ करता है अपने पर्सनल यूज के लिए, तो वो बन जाती है ड्राइंग्स। समझ में आ रहा है शौर्य? ठीक है, नेक्स्ट देखें ड्राइंग्स के बाद क्या आती है? लायबिलिटीज। लायबिलिटी होती है लायबल टू पे, हमें जो पे करनी होती है। ये लायबिलिटी भी दो तरह की देखने के लिए मिलती है, एक होती है इंटरनल लायबिलिटी, एक होती है एक्सटर्नल लायबिलिटी। इंटरनल लायबिलिटी में प्रोप्राइटर की कैपिटल, प्रोप्राइटर के प्रॉफिट्स, प्रोप्राइटर के रिजर्व, यानी कि बिजनेसमैन की जो कैपिटल इन्वेस्टेड है वो भी लायबिलिटी मानी जाती है, क्योंकि यहाँ पे बिजनेस एंटिटी प्रिंसिपल लग जाता है। बिजनेस एंटिटी प्रिंसिपल कहता है बिजनेस अलग होता है और बिजनेसमैन अलग होता है। जो बिजनेसमैन ने पैसा लगाया वो बन जाती है उसकी वो कैपिटल। ठीक है, तो ये भी एक लायबिलिटी है क्योंकि बिजनेस की लायबिलिटी बन जाती है। और लायबिलिटी एक और होती है एक्सटर्नल लायबिलिटी। दो तरह की लायबिलिटी बताई मैंने। लायबिलिटी कितने तरह की होती है? दो तरह की, एक होती है इंटरनल लायबिलिटी, एक होती है एक्सटर्नल लायबिलिटी। इंटरनल लायबिलिटी में प्रोप्राइटर की कैपिटल, प्रोप्राइटर के प्रॉफिट्स, प्रोप्राइटर के रिजर्व्स आते हैं जितने भी बिजनेस के। और एक्सटर्नल लायबिलिटी जो हमें थर्ड पार्टी की लायबिलिटी है, जैसे किसी से हमने उधार सामान खरीदा है, बैंक से हमने लोन लिया है अपने बिजनेस के लिए, ठीक है, या किसी को देना है, आउटस्टैंडिंग है, तो ये सब हमारी लायबिलिटी मानी जाती है। क्लियर है? नेक्स्ट देखें क्या आता है। अच्छा, ये इसको हम कैसे current liability, non current liability, उसको बाइफिकेट कर सकते हैं। करंट लायबिलिटी वो होती है जो एक साल के अंदर पे करनी होती है। नॉन करंट लायबिलिटी क्या होती है? जिनका पेमेंट ड्यूरेशन एक साल से ज्यादा का होता है, इसे लॉन्ग टर्म लायबिलिटी भी बोलते हैं। जैसे मैंने बैंक से लोन लिया बीस साल के लिए, दस साल के लिए, तो ये लॉन्ग टर्म लायबिलिटी होगी, इसको हम कहेंगे नॉन करंट लायबिलिटी। और करंट लायबिलिटी होती है जिनको एक साल के अंदर अंदर पे करना होता है, जैसे स्टाफ की सैलरी है, भाई इस महीने की सैलरी कब दूंगा, अगले महीने दूंगा, अगले महीने की सैलरी कब दूंगा, अगले महीने, तो ज़्यादा डिले नहीं कर सकता मैं, रेंट ज़्यादा मैंने डिले नहीं कर सकता। तो ये जो लायबिलिटी होती है ये करंट लायबिलिटी में आ जाती है।
ऐसे नहीं कि रेंट मैं दस साल बाद दूंगा, बीस साल बाद दूंगा, ये तो मेरे को देना ही देना है। ये क्या है, हर महीने देना है, तो ये करंट लायबिलिटी में आएगा। किसी से उधार सामान खरीदा, कौन सी लायबिलिटी है, करंट लायबिलिटी। भाई वो ज़्यादा उधार कितना देगा, दस दिन, पंद्रह दिन, महीना, दो महीना, तीन महीने, पर दस साल पंद्रह साल का उधार नहीं देगा, वो तो लोन हो गया ना हमारा, वो बन जाएगी नॉन करंट लायबिलिटी। जैसे बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से अगर हम लोन लेते हैं तो वो क्या बन जाती है, नॉन करंट लायबिलिटी। और करंट लायबिलिटी क्या होती है, जैसे हमने सामान उधार खरीदा है उसको पेमेंट करना है, सैलरी वेजेस, रेंट आउटस्टैंडिंग है उनको पे करना है, तो ये करंट लायबिलिटी में आ जाता है। जिनका पेमेंट एक साल के अंदर अंदर करना है वो करंट लायबिलिटी, जिनका पेमेंट लॉन्ग टर्म में करना है, एक साल से ज़्यादा करना है, एक साल के बाद करना है, वो बन जाएगी non current liability. I hope समझ में आ गया होगा इतना। नेक्स्ट देखो बताओ क्या आएगा, एसेट्स। एसेट्स क्या होता है, प्रोपराइटर अपने बिजनेस में कुछ इन्वेस्ट करता है अमाउंट, उसको क्या करता है, एक रीसेल करने, मतलब सॉरी, एक प्रोपराइटर क्या होता है, अपने बिजनेस में कुछ अमाउंट इन्वेस्ट करता है, फिक्स एसेट्स के रूप में भी करता है, अदर एसेट्स के रूप में भी करता है। वो इसलिए करता है क्योंकि बिजनेस चलाने के लिए उसे कोई प्लेस तो चाहिए, जैसे बिल्डिंग चाहिए उसे, तो बिल्डिंग ऐसा तो नहीं है कि वो एक दिन के लिए दस दिन के लिए खरीद रहा है, लंबे समय के लिए खरीद रहा है, लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए खरीद रहा है। अब एसेट्स भी आपको बात करो तो एसेट्स भी आपकी दो तरह की होती है, किताब में तो दो तरह की होती है, वैसे ये चार तरह की एसेट्स भी देखने के लिए मिलती है, मैं अलग अलग बताऊंगा। एक होती है फिक्स एसेट्स। फिक्स एसेट्स में दो एसेट्स आती है, एक आती है टेंजिबल और एक आती है इंटेंजिबल। टेंजिबल जिनको आप टच कर सकते हो, सीन कर सकते हो, इसका जो ड्यूरेशन होता है लॉन्ग टर्म के लिए होता है, बारह महीने से ज़्यादा, बारह महीने से ज़्यादा के लिए अगर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो वो बन जाएगी फिक्स एसेट्स। इसको नॉन करंट एसेट्स भी बोलते हैं। इसको क्या बोलेंगे, नॉन करंट एसेट्स। अब ये दो तरह की एसेट्स हुई, एक तो टेंजिबल हुई और एक क्या हुई, इंटेंजिबल। टेंजिबल जिनको आप टच कर सकते हो, सीन कर सकते हो, इंटेंजिबल जिनको टच नहीं कर सकते। सर ऐसी कौन सी एसेट्स हुई, जैसे गुडविल, ट्रेडमार्क, पेटेंट, कॉपीराइट, ये इंटेंजिबल एसेट्स में आते हैं। और टेंजिबल एसेट्स में क्या आएंगे, बिल्डिंग, लैंड, प्लांट, मशीनरी, ये टेंजिबल एसेट्स में आएंगे, जिनको टच भी कर सकते हो, सीन कर सकते हो। बट इनका जो है, इनसे हम क्या करते हैं, अपने बिजनेस को ग्रोथ देते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं। इनका पर्पज रीसेल करना नहीं होता, इनका पर्पज क्या होता है, बिजनेस को स्टेबल करना होता है। एक बिजनेस एक जगह के नाम से जाना जाता है, प्लेस के नाम से जाना जाता है, भाई आपका ऑफिस कहाँ है, आपका फैक्ट्री कहाँ है, आपका प्रीमाइसिस कहाँ है, तो ये सब चीज़ें किसमें आ जाती हैं, लॉन्ग टर्म एसेट्स के रूप में। एक आती है करंट एसेट्स, जिनका पेमेंट एक साल के अंदर अंदर होना है। जैसे आपकी करंट एसेट्स है, करंट एसेट्स क्या होती हैं, जिनको एक साल के अंदर मैच्योर करना होता है। जैसे किसी को आपने उधार सामान दिया है, तो उधार सामान बेचा तो उसका पेमेंट एक महीने दो महीने बाद आपको लेना है, ठीक है। जैसे आप लोगों ने मेरे से ट्यूशन पढ़ रहे हैं, कोचिंग ले रहे हैं, तो आप लोग मुझे फीस पे कर रहे हैं, तो ये पेमेंट ये थोड़ा ना कि एक साल बाद दस साल बाद देंगे जी हम आपको, तो ये पेमेंट क्या है, शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होगा। भाई ज़्यादा ज़्यादा क्या कहूँगा, पंद्रह दिन का क्रेडिट दे दूंगा, ज़्यादा कहूँगा इस महीने नहीं अगले महीने तो दे दो मुझे। तो ये क्या है, शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए, जिसका ड्यूरेशन एक साल के अंदर अंदर आना है तो ये बन जाएगी करंट एसेट्स, और जिसका ड्यूरेशन एक साल से लंबा है, लंबे टाइम के लिए है, वो बन जाएंगी नॉन करंट एसेट्स, ठीक है। एक आती है हमारी फिक्टिशियस एसेट्स, ये तो नाइदर टेंजिबल नाइदर इंटेंजिबल, ना तो ये टेंजिबल होती है ना ये इंटेंजिबल होती है, बट ये फर्म का हैवी लॉस होते हैं एक तरह से। जैसे discount on issue of shares, ये फर्म का लॉस है, debit balance profit and loss, या हैवी एक्सपेंडिचर ऑन एडवर्टीजमेंट, तो ये क्या है हमारे intangible asset, sorry fictitious assets मानी जाती हैं, जिससे हमें बेच के हमें कुछ मिलता नहीं है, बल्कि ये लॉस होता है, लंबे समय के लिए लॉस होता है ये। तो ये इसको हम धीरे धीरे राइट ऑफ करते हैं, पर ये फिक्टिशियस एसेट्स होती है, इसको हम काल्पनिक संपत्ति भी बोलते हैं, यानी कि ये वैल्यूलेस एसेट्स भी होती है, इनकी वैल्यू जीरो होती है, बिकती नहीं है, बट ये हमारी फर्म में एज ए एसेट्स के रूप में स्टैंड होती है। ठीक है, जैसे और सच्चा समझाता हूँ, जैसे मान लेते हैं मैंने, अ, अपने इंस्टीट्यूशन के इनॉग्रेशन में एक सेलिब्रिटी को बुलाया, उसको मैंने पैसे पे किए, तो एक एडवर्टीजमेंट मैंने एडवर्टीजमेंट पे मैंने बहुत ज़्यादा पैसा खर्च कर दिया होगा, इसका बेनिफिट तो मुझे कई सालों तक मिलता रहेगा ना, बट लेकिन वो खर्चा तो हो गया ना मेरा, और वो खर्चा हो गया ऐसा खर्चा जो मैं आगे जाके रिकवरी तो मेरी नहीं होगी उसको बेचने से, लेकिन वो उसका बेनिफिट मुझे कई सालों तक मिलता रहेगा। ठीक है, जैसे कंपनी खोल रहा हूँ तो कंपनी के प्रोस्पेक्टस के खर्चे, कंपनी के स्टार्टिंग के जो फीस फास के खर्चे हैं, प्रमोशन के खर्चे हैं, वो सब मेरे क्या माने जाएंगे, फिक्टिशियस एसेट्स मानी जाएंगे। क्लियर है। एक और एसेट्स आती है वेस्टिंग एसेट्स, ये coal mines, gold mine, oil mine, mines जितनी भी होती हैं ये सब वेस्टिंग एसेट्स से आती है, धीरे धीरे क्या हो जाती है, ये कम हो जाती है। बट ये तुम्हारी किताब में नहीं दे रखी है, तुम्हारी किताब में ये तीन ही दे रखी है, फिक्स एसेट्स, करंट एसेट्स और fictitious assets. Current assets non current assets में आती है फिक्स एसेट्स, फिक्स एसेट्स में दो चीज आती है, टेंजिबल और इंटेंजिबल। ठीक है, करंट एसेट्स में एक ही आती है करंट एसेट्स, और फिर अगला आती है फिक्टिशियस एसेट्स, ये समझा दिया मैंने। नेक्स्ट बताओ,
Expenditure.
Expenditure, receipt, sorry next आता है रिसिप्ट्स। तो रिसिप्ट्स क्या होती हैं, जो पैसा आप लेते हैं, जिनके भी पैसा आपको मिल रहा है वो सब रिसिप्ट्स के अंदर आएगा। अब रिसिप्ट भी दो तरह की होगी, एक होगी कैपिटल रिसिप्ट, एक होगी रेवेन्यू रिसिप्ट। कैपिटल रिसिप्ट क्या होगी, जब किसी कैपिटल एसेट को सेल आउट करोगे तो उससे जो पैसा मिल रहा है वो बन जाएगी कैपिटल रिसिप्ट। सर नहीं समझ में आया? और अच्छा एग्जाम्पल देता हूँ, लैंड थी मेरी, मेरी दो बीघा लैंड थी, मैंने बेची और मुझे दो करोड़ रुपए मिले, तो मेरे को क्या मैं लैंड रोज रोज बेचूंगा, वन टाइम ही बिकी ना, दोबारा तो मिलेंगे नहीं, तो ये बन गई मेरी कैपिटल रिसिप्ट। लेकिन तुम मुझे हर महीने पैसा दे रहे हो, फीस दे रहे हो, ये बन जाएगी मेरी रिवेन्यू रिसिप्ट। जो बार बार मिल रही है, हर बार मिल रही है, ये रिकरिंग नेचर की होती है, बार बार मिलती है, तो ये क्या बन जाती है मेरी रिवेन्यू रिसिप्ट्स। और कैपिटल रिसिप्ट्स क्या होती है, वो वन टाइम मिलती है, बार बार नहीं मिलेगी। जैसे जमीन बेचूंगा तो एक ही बार पैसा मिलेगा ना, बार बार तो मिलने से रहा। ठीक है, पुराना फर्नीचर बेच दिया, बार बार थोड़ा ना बेचूंगा, वन टाइम ही बेचूंगा, तो ये कैपिटल रिसिप्ट्स हो गई। कैपिटल रिसिप्ट क्या होती है, लॉन्ग टर्म में एक आध बार मिलती है, शॉर्ट ड्यूरेशन में नहीं मिलती है। और जो शॉर्ट ड्यूरेशन में बार बार मिल रही है, हर महीने मिल रही है, बार बार मिल रही है, वो क्या बन जाती है, रिवेन्यू रिसिप्ट्स। जैसे तुम हर महीने फीस दे रहे हो, ठीक है, तो ये मेरे लिए बन गई रेवेन्यू रिसिप्ट्स। क्लियर है? और कोई डाउट्स?
अब आता है एक्सपेंडिचर। एक्सपेंडिचर तीन तरह का वो देखने के लिए मिलता है। एक्सपेंडिचर कितने तरह से होता है? तीन तरीके से। एक होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर, एक होता है रिवेन्यू एक्सपेंडिचर, एक होता है डेफर्ड रिवेन्यू एक्सपेंडिचर। बड़ा ध्यान समझना, एग्जाम में बहुत बार आता है। कैपिटल एक्सपेंडिचर, रिवेन्यू एक्सपेंडिचर और deferred revenue expenditure. Capital expenditure क्या होता है? हमारा फिक्स एसेट्स में इन्वेस्ट करते हैं। मैं भी तो खरीदता हूँ ना, खर्चा करता हूँ। जैसे मैंने एसी खरीदा, ये क्या है मेरा? Capital expenditure. क्या मैं बार बार खरीदूंगा इसे? वन टाइम खरीदूंगा। जो नॉन रिकरिंग नेचर का होगा, किस नेचर का होगा? Non recurring. Non recurring का मतलब है जो वन टाइम यूज हो रहा है, वन टाइम एक्सपेंसेस हो रहा है, तो ये क्या बन जाएगा? Capital expenditure. जैसे बिल्डिंग खरीद रहा हूँ, क्या बार बार खरीदूंगा? हर बैच के लिए अलग बिल्डिंग नहीं। फर्नीचर कौन से में आएगा? Shaurya, are you here? Furniture बार बार खरीदूंगा, एक बार खरीदूंगा? एक बार खरीदूंगा, तो कौन सा खर्चा है ये मेरा? Capital expenditure. कौन सा है ये? कैपिटल। रिवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है? जो बार बार खरीदूंगा, बार बार करने पड़ेंगे मुझे। जैसे बिजली का बिल हर महीने देना है, नहीं देना, तो ये कौन सा खर्चा है? Revenue. AC capital expenditure one time खरीदूंगा, लेकिन एसी की सर्विस करानी है, ये हर महीने, हर छः महीने में, साल भर बाद मुझे सर्विस करानी पड़ेगी, तो ये रिवेन्यू एक्सपेंसेस है मेरा। खराब हो गया तो ठीक भी कराऊंगा, रिपेयरिंग का खर्चा। तो जो खर्चे बार बार हो रहे हैं, रिकरिंग नेचर के हो रहे हैं, वो क्या हो रहे हैं? Revenue expenses. जो वन टाइम हो रहे हैं वो क्या हो रहे हैं? अब सर्विस क्या एक बार करा दी, जिंदगी भर की छुट्टी, ऐसा तो नहीं होता ना, हर साल करानी पड़ती है, तो ये कौन सा खर्चा हो गया? रिवेन्यू। बिजली का बिल हर महीने देना है, सर्दियों में नहीं देना बस, लेकिन गर्मियों में तो देना ही है ना मुझे। इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा हर महीने देना है, सैलरी हर महीने देनी है, एडवर्टीजमेंट हर महीने देना है, पेट्रोल जो एक्सपेंसेस हैं, ऑफिस के खर्चे हैं, रिफ्रेशमेंट के खर्चे क्या है, रेवेन्यू नेचर के। तो रेवेन्यू नेचर के खर्चे जो होते हैं वो रिकरिंग नेचर के होते हैं, और जो नॉन रिकरिंग नेचर के होते हैं वो क्या होते हैं? Capital expenditure. समझ में आ गया? क्लियर है? और एक होते हैं डेफर्ड रिवेन्यू एक्सपेंडिचर। कौन से होते हैं? डेफर्ड रिवेन्यू एक्सपेंडिचर वो होते हैं जो वन टाइम इन्वेस्टमेंट होते हैं, जिनका खर्चा हम लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए वन टाइम पे कर लेते हैं। जैसे एक नया बिजनेस है, मैंने बताया, मैंने अपने बिजनेस में मान लो अमिताभ बच्चन जी को बुला लिया यहाँ पे कि भैया आप मेरे आओगे इंस्टीट्यूशन में, इनॉग्रेशन करोगे, उसने कहा फिफ्टी लाख रुपीज़ लूंगा मैं आधे घंटे के। मैं कहा ठीक है जी दे देंगे, लेकिन इसका बेनिफिट मुझे कई सालों तक मिलता रहेगा ना। पूरे उत्तराखंड में क्या हो जाएगा, जगह जगह पोस्टर लग जाएंगे, पूरे हरिद्वार क्या देहरादून क्या पूरे उत्तराखंड में पता चल जाएगा कि भैया हरिद्वार में अमिताभ बच्चन जी आ रहे हैं, देखने के लिए हजारों लाखों लोगों की भीड़ उमड़ पड़ेगी। जिसको नहीं भी पता होगा लाइव यहाँ पे सारे वो आ जाएंगे न्यूज़ चैनल से लेके। तो बताओ मीडिया से मेरी न्यूज़ फ्री में आनी शुरू हो जाएगी, नहीं हो जाएगी? मैंने भले उसे पचास लाख दिए हैं, मीडिया वाले को तो कोई पैसे नहीं दिए, लेकिन मीडिया वाले तो सारे आ जाएंगे, आ जाएंगे नहीं आ जाएंगे? मेरा फ्री में एडवर्टीजमेंट सभी न्यूज़ न्यूज़ चैनल पे आ रहा है, तो जो पैसा मैं दे के न्यूज़ पे देता वो तो पैसा मैंने उसको दे के खत्म कर दिया। तो लेकिन ये बेनिफिट्स मुझे कितने सालों तक मिला? कई सालों तक मिलता रहेगा, है ना। हर बच्चा बच्चा जान जाएगा इस इंस्टीट्यूशन में वो आए थे अमिताभ बच्चन जी।
ठीक है। तो मतलब मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, वैसे अमिताभ बच्चन जी यहाँ कहाँ से आएंगे, लेकिन ये क्या बन जाएंगे, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होते हैं, होते तो ये रेवेन्यू नेचर के ही हैं, पर ये इतनी हैवी अमाउंट में होते हैं, एक साथ दिखाना आसान नहीं होता इनको, तो इसे धीरे धीरे राइट ऑफ करते जाते हैं, धीरे धीरे खत्म करते जाते हैं, इसलिए क्या बन जाते हैं, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। ठीक है, जैसे एडवर्टीजमेंट छोटा अमाउंट है, पाँच सौ रुपये दूंगा तो ये क्या है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। अब पचास लाख दूंगा तो भैया पचास लाख बहुत बड़ी अमाउंट होती है, नेचर ऑफ बिजनेस पे डिपेंड करता है। <coughs> मेरे बिजनेस के लिए बहुत बड़ी अमाउंट है। क्लियर है? नेक्स्ट देखें, बताओ कौ-, कौन सा है, एक्सपेंसेस। एक्सपेंसेस क्या होते हैं? Expenses is the cost incurred for earning revenue. मुझे रिवेन्यू अर्न करने के लिए जो खर्चे करने हैं वो बन जाते हैं मेरे लिए एक्सपेंसेस। सर समझ में आया या नहीं आया, पहले बताओ। आ गया? बहुत से बहुत कहते हैं कि नहीं समझ में आया, चलो मैं वैसे समझाता हूँ इसको, बड़ा आसान लैंग्वेज समझो। अगर मैं यहाँ पे बिजली का बिल ना दूँ तो बिजली वाले कनेक्शन काट देंगे, तुम लोग आओगे? अगर यहाँ आज लाइट चलेगी और इन्वर्टर भी भूल गया मेरा, तो क्या फिर ट्यूशन छोड़ दोगे सारे के सारे? नहीं ना, कोई बात नहीं सर, कल आ जाएंगे, कल लाइट आ जाएगी। तो इस उम्मीद के साथ कि लाइट आएगी। लेकिन अगर ये पता चल जाए कि यहाँ लाइट कभी नहीं आएगी तो कोई भी तुम में से नहीं आएगा। अब वहाँ लाइट तो है नहीं, तो पढ़ेंगे कैसे? तो मुझे ये कुछ खर्चे ऐसे हैं जो मुझे अपने बिजनेस को चलाने के लिए करने ही करने हैं। जैसे इलेक्ट्रिसिटी पे करनी करनी है, तो ये मेरा खर्चा क्या है, एक्सपेंसेस माना जाएगा, क्योंकि मुझे रिवेन्यू जनरेट करना है तो ये खर्चे भी करने पड़ेंगे। एक शॉपकीपर के पास गए, दुकान में अपने लिए शर्ट्स देखनी है और अंधेरा है, भाई शर्ट दिखा दे, मोमबत्ती में दिखा रहा, लोग अभी लेने के भाई उसमें क्या है पता नहीं चलेगा। तो वो अगर उसे वो सेल करनी है तो भैया खर्चे भी करने होंगे। अब तू इन्वर्टर लगा चाहे जनरेटर लगा, लाइटें सारी दिखनी चाहिए, फोकस पूरा आना चाहिए। ठीक है, समझ में आ गया? तो एक्सपेंसेस क्या होते हैं, जो हमारे रिवेन्यू को जनरेट करते हैं। रिवेन्यू को जनरेट करने के लिए जो हम खर्चे करते हैं उसे कहते हैं हम एक्सपेंसेस। और वन लाइन में कहा जाए, expenses the cost incurred by earning revenue. ठीक है, क्लियर है? जैसे, अ, बगल में आपको सर ने इकोनॉमिक्स पढ़ाई थी, अगर मैं सर को कुछ पे ना करूं तो क्या वो यहाँ आएंगे मेरे पास? तो इसका मतलब मुझे उनको पे करना पड़ेगा, तो वो खर्चा करूंगा तभी तो आप लोग मुझे फीस दोगे। मेरे को रिवेन्यू तब जनरेट होगा जब मैं वो खर्चा करूंगा। ठीक है, अब एसी चल रहा है, ये खर्चा कर रहा हूं तभी रिवेन्यू जनरेट हो रहा है। तो ये खर्चे वो नेसेसरी खर्चे हैं जो बिजनेस को चलाने के लिए करने हैं। ये मार्कर है जो मुझे कुछ भी समझाना है तो ये मार्कर यूज करना है। ये मार्कर फ्री में तो आएगा नहीं, बाजार में मुझे पैसे देके खरीदना होगा। तो जब मैं खरीदूंगा तो इसका मतलब ये भी खर्चा है, ये खर्चा करूंगा तभी मुझे रिवेन्यू जनरेट होगा। तो रिवेन्यू जनरेट करने के लिए जो भी किए जाते हैं वो क्या माने जाते हैं, एक्सपेंसेस। I hope समझ में आ गया होगा सबको। नेक्स्ट देखें, अब एक्सपेंसेस भी दो तरह के इसमें दिखाए गए हैं, एक होते हैं प्रीपेड एक्सपेंसेस, एक होते हैं आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस। प्रीपेड एक्सपेंसेस जिनका पेमेंट हम एडवांस में कर देते हैं, और आउटस्टैंडिंग वो होते हैं जो ड्यू हो गए हैं परंतु पेमेंट नहीं हुए। Which expenses incurred during the year but not yet paid, it's called outstanding expenses. ऐसे खर्चे जो ड्यू हो गए परंतु पेमेंट नहीं किए गए। क्या बिजली का बिल मैं रोज पे करता हूँ? नहीं ना, महीने के एंड में जाके करता हूँ, अगले महीने का बिल अगले महीने दूंगा, अगले महीने का बिल और उसके अगले महीने दूंगा, तो ये आउटस्टैंडिंग हो गया। सर ने पढ़ाया उनको अगले महीने सैलरी दूंगा, तो ये क्या हो गया? आउटस्टैंडिंग। प्रीपेड वो हो गया जिनका पेमेंट ही मैंने एडवांस कर दिया। मान लेते ये रेंट पे मेरी शॉप्स हैं, उनको छः महीने के लिए मैंने रेंट एडवांस दे दिया, तो ये प्रीपेड हो गया। प्रीपेड वो हो गया जिनको हम एडवांस में पे करते हैं, और आउटस्टैंडिंग वो है जिनका हम पेमेंट उस समय ना करके बाद में करते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट देखो रिवेन्यू। अच्छा, रिवेन्यू तो मैंने समझ में बता दिया। रिवेन्यू क्या होते हैं? रिवेन्यू वो होता है जो हमें इनकम अर्न हो रही है या जो रिवेन्यू जनरेट हो रहा है, जिससे कैश मिल रहा है। जैसे एक दुकानदार सामान बेचता है तो उसे क्या मिलता है? पैसा। वो क्या है उसके लिए? रिवेन्यू। मैं आपको सर्विसेज दे रहा हूँ, उसके बदले में मुझे फीस मिल रही है, वो क्या है मेरे लिए? रिवेन्यू। रिवेन्यू वो होता है मतलब जिससे मेरे को कैश मिल रहा है, जिससे मुझे पैसा मिल रहा है, मेरे उन सोर्सेज से जो मैं उन ऑपरेशन से जिनसे मैं अपना बिजनेस चला रहा हूँ। समझ में आ रहा है? नहीं, वो अलग चीज आ गई, इसको समझिए। शिवम बेटा समझ में आ रहा है? चलिए, तो जैसे आप जो कि आपका क्वेश्चन है कि प्रॉफिट क्या कह रहे हैं, मतलब समझा नहीं मैं। नहीं, रिवेन्यू को मतलब समझो। रिवेन्यू का मतलब होता है कि जो मैं ऑपरेशन कर रहा हूँ, ऑपरेशन का मतलब है जो मैं काम कर रहा हूँ उससे होने वाली जो अर्निंग है वो रिवेन्यू है। मैं जनरल स्टोर है मेरा, तुमने मेरे से कुछ भी सामान खरीदा तो उसके बदले में मैंने आपको पे किया, वो क्या है आपके लिए? रिवेन्यू। आप क्या बेच रहे हो? सामान बेच रहे हो, उसके बदले में जो जनरेट हो रहा है वो क्या है? रिवेन्यू। मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ? सर्विसेज दे रहा हूँ, तो मुझे क्या मिल रहा है? फीस मिल रही है, तो फीस मेरे लिए क्या होगी? रिवेन्यू। डॉक्टर के लिए क्या है? कंसल्टेंसी फीस, वो क्या है उसके लिए? रिवेन्यू। एक केमिस्ट की जनरल केमिस्ट की दुकान है, वो दवाइयाँ बेच रहा है, उसके लिए दवाइयाँ जो सेल कर रहा है वो इसके लिए रिवेन्यू हो गया। समझ में आ गया? क्लियर? अब आइसक्रीम वाले नीचे आपके जो आइसक्रीम वाले हैं वो आइसक्रीम बेचते हैं या चिप्स बेचते हैं, कुरकुरे बेचते हैं, कोल्ड ड्रिंक बेचते हैं, वो उसके लिए रिवेन्यू हो गया। इलेक्ट्रॉनिक शॉप्स के वाले के लिए क्या है? इलेक्ट्रॉनिक्स के आइटम बेचता है, वो उसके लिए रिवेन्यू। ठीक है ना, समझ में आ गया? तो रिवेन्यू वो होता है जिस चीज का वो काम कर रहा है उससे होने वाली जो अर्निंग है वो रिवेन्यू मानी जाती है। ठीक है, जैसे दक्ष का होलसेल का काम है इनका सब्जियों का, तो ये जो इनके पास आता है सामान बेचते हैं, ये सप्लाई करते हैं, वहां से जो इनको इनकम जनरेट होती है वो उनके लिए रिवेन्यू है। रिवेन्यू का बेसिक कॉन्सेप्ट यही है कि जो चीज का आप काम कर रहे हैं उससे होने वाली अर्निंग रिवेन्यू मानी जाती है। क्लियर हो गया?
अब आती है इनकम। इनकम का जैसे देखो बहुत सारी आती है। इनकम का कहते हैं कि जो खर्चे कम है और इनकम ज़्यादा है तो वो इनकम मानी जाती है। एक्सपेंसेस और रेवेन्यू ओवर एक्सपेंसेस, मतलब excess of revenue over expenses, it's called revenue, sorry it's called income. जैसे मान लो कि अब ये प्रॉफिट की डेफिनेशन भी अलग आती है। तुम लोग मुझे फीस दे रहे हो, ये मेरी इनकम है, ठीक है, ये मेरी क्या है, इनकम। इनकम का एक सोर्स है जिससे मैं कहूँगा फीस। जैसे मान लेते हैं 100 बच्चे पढ़ रहे हैं मेरे इंस्टीट्यूशन में, हर बच्चा मुझे तीस हज़ार रुपये दे रहा है, तीस हज़ार कह रहा है, तीन हज़ार रुपये दे रहा है, और मेरी इनकम कितनी होगी, 3 लाख की। तो ये इनकम हुई, ये मेरा प्रॉफिट नहीं हुआ। प्रॉफिट कब होगा, जब मैं रिवेन्यू में से खर्चे माइनस कर दूंगा तो मेरा आएगा प्रॉफिट। भाई मैं 3 लाख रुपए अगर मैं ले रहा हूँ तो खर्चे भी तो करूँगा। तो मान लो 50,000 मैं स्पेस मैंने रेंट पे ले रखा होगा, 1 लाख मैं टीचर्स की सैलरी दे रहा हूँ, 10,000 बिजली का बिल दे रहा हूँ, दो एक हज़ार सफैया धुलैया वाले भी दे रहा हूँ, 20-25 हज़ार एडवर्टीजमेंट के भी पे कर रहा हूँ। ये सारे खर्चे अगर मैं जब माइनस कर दूंगा तो जब मुझे बचेगा वो क्या हो जाएगा, प्रॉफिट। नेक्स्ट प्रॉफिट आता है, ये मैंने आपको बता दिया। गेन, कैपिटल एसेट्स को बेचने पर जो प्रॉफिट होता है वो गेन होता है। जैसे मेरी एक लैंड थी 10 लाख की, मैंने 15 लाख में बेच दी, तो 5 लाख का क्या हुआ, गेन। 5 लाख का प्रॉफिट नहीं होगा। प्रॉफिट मेरी जो डेली एक्टिविटीज से होने वाली अर्निंग को प्रॉफिट कहूंगा। समझो डिफरेंस, एक गेन है और एक प्रॉफिट है। प्रॉफिट क्या हुआ, मुझे तुम लोग फीस दे रहे हो, मैं अपने खर्चे माइनस कर दूं तो ये मेरा क्या जाएगा, प्रॉफिट। मान लेते हैं तुम्हारे बैच से मुझे 20,000 रुपये मिल रहे हैं और 5,000 मेरे खर्चे हैं, तो मेरा प्रॉफिट कितना हुआ, 15,000। समझ में आ गए? लेकिन मेरी एक जमीन थी जिसको मैंने 10 लाख में खरीदा था और 15 लाख में बेच दिया, तो उस 5 लाख रुपए मेरे को जो होगा गेन होगा, क्योंकि मैं रोज लैंड नहीं बेचूंगा। तो कैपिटल एसेट्स को बेचने पर होने वाला प्रॉफिट गेन माना जाता है। समझ में आ रहा है? शौर्य, कहीं कंफ्यूजन है तो पूछो, किसी को कोई भी डाउट्स है तो पूछ लेना, ठीक है। नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट आता है लॉस। लॉस तो सभी को पता ही है, ठीक है। लॉस होता है मतलब excess of total expenses over total revenue, मतलब अगर आपके खर्चे ज़्यादा हैं, रेवेन्यू कम है, तो क्या हो जाएगा, लॉस। मान लेते हैं यहाँ 3 ही बच्चे पढ़ रहे हैं, तो 3 बच्चों में मेरी कॉस्टिंग तो आएगी नहीं, 3 बच्चों से मेरी कॉस्टिंग क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, तो ऐसे केसेस में मुझे लॉस होना शुरू हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि खर्चे तो मेरे ज़्यादा हैं, ठीक, खर्चे तो फिक्स होते हैं, खर्चे ज़्यादा हैं, इनकम कम है, तो लॉस हो जाएगा। नेक्स्ट देखें परचेज। परचेज तो पता ही है, जब हम सामान को खरीदते हैं बिजनेस में सेल करने के लिए तो उसे कहते हैं परचेज। जब हम सामान खरीदते हैं, ध्यान रखना, जब हम सामान को परचेज करते हैं बिजनेस में सेल करने के लिए उसे कहते हैं परचेज। बिल्डिंग खरीदी वो परचेज नहीं है, वो तो एसेट्स खरीद रहे हैं, वो तो एसेट्स खरीद रहे हैं। सामान बेचने के लिए जो खरीदा जाता है उसे कहते हैं परचेज। एक दुकानदार है, जनरल स्टोर है, वो राशन, तेल, घी, सामान ये खरीदता नहीं खरीदता, चावल, गेहूं, दाल, मसाले, मिर्च मसाले खरीदता, तो वो क्या बेचने के लिए खरीद रहा है ना। जो सामान बेचने के लिए खरीदा जाता है वही परचेज, और जो बेचा जाता है उसे क्या कहेंगे, सेल्स।
सामान खरीदा था, पसंद नहीं आया, वापस कर दिया, परचेज रिटर्न। बेचा हुआ सामान वापस आ गया तो क्या होगा, सेल्स रिटर्न। ठीक है, समझ में आ गया। नेक्स्ट आता है आपका revenue from operation. Revenue from operation वही है। रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन का मतलब होता है कि जो रिवेन्यू जनरेट हो रहा है डे टू डे एक्टिविटीज से, उसे कहेंगे हम रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। जो काम मैं कर रहा हूँ, गुड्स जो मैं बिजनेस वर्ड के लिए यूज करूंगा, गुड्स वर्ड, गुड्स का मतलब होता है कि goods purchase from resale of raw material या फिनिश गुड्स, उसे कहेंगे हमें गुड्स। ठीक है, जैसे मैं गुड्स को समझा दूं, गुड्स को मैं यूज करता हूं इस तरह से समझो, ये गुड्स हो गया, इसमें चार चीजें यूज करती हैं। एक आता है परचेज, एक आता है सेल, एक आता है परचेज रिटर्न, एक आएगा सेल्स रिटर्न। ठीक है, तो परचेज रिटर्न, सेल्स रिटर्न और ये सब इसके अंदर आएंगे। क्लियर। तो गुड्स मतलब सामान, जिस चीज का मैं बिजनेस कर रहा हूं, जिसको मैं खरीद रहा हूं, उसी सामान को बेच रहा हूं, उसी सामान को वापस कर रहा हूं, या वही सामान मेरा वापस आ रहा है। ठीक, जैसे मान लेते हैं मेरी शॉप है, जनरल स्टोर की शॉप है, और मैंने 20 पैकेट ब्रेड के मंगाए। कितने मंगाए? 20 पैकेट, और मैंने उसकी डेट चेक नहीं की, वो सारी एक्सपायरी डेट वाली ब्रेड। और इधर शौर्य आया, सर एक ब्रेड दे दीजिए, मैंने इसको दे दी। घर जाके देखा इसने, इसकी भी देखा इसने तो एक्सपायरी डेट की है। ये मेरे पास आया, सर ये तो डेट एक्सपायरी है। मैंने कहा लो वापस करो भाई, लगता है जो गलत माल दे के चला गया। मैंने इसको फ़ोन मारा, मैंने कहा भाई तूने क्या गलत माल भेजा? तो सर वापस कर दूंगा सर, सॉरी, वो सर लगता मैंने गलत लॉट आपके यहाँ उतार दिया। तो इसने मुझे वापस किया तो इसके लिए क्या बन गई, परचेज रिटर्न। ठीक है, लेकिन मेरे पास सामान वापस आया तो क्या बन गई, सेल्स रिटर्न। लेकिन जो मैंने वापस किया वो मेरे लिए क्या है, परचेज रिटर्न। जब मैंने खरीदा था तो वो परचेज, जब मैंने वापस किया तो क्या बन गई, परचेज रिटर्न। जब मैंने बेचा था तब बन गई सेल्स, और जब मेरे पास वापस आया तो क्या बन गई, सेल्स रिटर्न। समझ में आ गया? चलिए, इन्वेंट्री तो पता ही है, स्टॉक को कहते हैं हम, जो हमारे सामान बचा हुआ होगा उसको हम इन्वेंट्री कहेंगे। ठीक है, अब इन्वेंट्री भी अलग अलग तरीके की है, इसको ज़्यादा समझने की जरूरत नहीं है। ट्रेड रिसीवेबल, ट्रेड रिसीवेबल होते हैं जिनको मैं उधार सामान बेचता हूँ, जिनको हम कहते हैं डेप्टर्स। डेप्टर्स वो बंदा होता है, डेप्टर्स वो व्यक्ति होते हैं जिनको हमने उधार सामान बेचा है या उधार सर्विसेज दी है। जैसे आप सब लोग मेरे कस्टमर हो, आप सब मेरे क्या हो, कस्टमर। कस्टमर को कहते हैं डेप्टर्स। ठीक है, आप सब मेरे कस्टमर हो ना भाई, आपको मैं सर्विसेज दे रहा हूँ, उसके बदले में आप मुझे पैसा देते हो, तो आप सब मेरे लिए डेप्टर्स हो। आपने मेरे से सर्विसेज ली परंतु उनका पेमेंट नहीं किया, तो आप डेप्टर्स हो गए मेरे लिए। भाई आज नहीं तो कल मेरे को पेमेंट करोगे करोगे, तो ये बन जाएंगे मेरे लिए डेप्टर्स। ऐसी मैंने भी कहीं से सर्विसेज ली होंगी तो मेरे लिए क्या होंगे वो, क्रेडिटर्स। भाई मान लेते हैं मेरी जनरल स्टोर की दुकान है, मैं भी तो सामान खरीद के लाता हूँ, तो जिससे मैं सामान खरीदता हूँ उधार, वो मेरे लिए क्या बन जाएगा, क्रेडिटर्स। मैंने जिनको उधार बेचा है वो मेरे लिए क्या बन जाएंगे, डेप्टर्स। आई होप समझ में आ गया होगा। इसको ट्रेड पेबल्स भी कहते हैं। पेबल मतलब जो क्रेडिटर्स, जो सामान जिनको जिनसे हमने उधार सामान खरीदा है उन्हें हम कहते हैं क्रेडिटर्स या सप्लायर्स।
कॉस्ट सेम ही है। वाउचर्स इसको डिपेंड पढ़ाएंगे, आगे पढ़ाएंगे वैसे। In evidence transaction of taken place, जो भी ट्रांजेक्शन हम कर रहे हैं उसको एक वाउचर्स के रूप में बनाते हैं। अब ये वाउचर्स भी तीन तरह के होते हैं, एक होता है डेबिट वाउचर, एक होता है क्रेडिट वाउचर, एक होता है ट्रांसफर वाउचर। बेसिकली ये दो तरह का होता है, एक नॉन कैश और एक कैश वाउचर होता है। ये आगे समझाऊंगा। नेक्स्ट आता है डिस्काउंट। डिस्काउंट समझ लो, ये बहुत आता था एग्जाम में। डिस्काउंट में आते हैं दो तरह का डिस्काउंट होता है, एक होता है ट्रेड डिस्काउंट, एक होता है कैश डिस्काउंट। ट्रेड डिस्काउंट की कोई एंट्री नहीं करते क्योंकि ये कैटलॉग प्राइस से लेस कर दिया जाता है। जो भी कैटलॉग प्राइस है, जब भी उधार सामान खरीदा जाता है या बेचा जाता है, उस पर दिया जाने वाला या लिया जाने वाला जो डिस्काउंट होता है वो ट्रेड डिस्काउंट माना जाता है, कैटलॉग प्राइस पे दिया जाता है। कैश डिस्काउंट, जब भी हम कैश डिस्काउंट वो होता है कैश पेमेंट कर रहे हैं या कैश रिसीव कर रहे हैं, तो मिलने वाला या दिया जाने वाला डिस्काउंट क्या माना जाएगा, कैश डिस्काउंट। वैसे और अच्छा सर एग्जाम्पल समझाता हूँ। आपने बुक खरीदी होगी, 700 की बुक 600 में खरीदी, तो 100 रुपये का आपको डिस्काउंट मिला, कौन सा डिस्काउंट था, कैश डिस्काउंट। तो आपने दुकानदार को 600 दिए, 700 नहीं दिए। ये पहले 700 देगा फिर वो 100 का वापस करेगा। वो अलग कंडीशन है कि 500 और 200 का नोट था, 700 रुपये दे दिए तो वो आपको 100 रुपये वापस कर रहा है, लेकिन आपके पास चेंज था तो आप उतना ही पकड़ाओगे जो डिस्काउंट लग के वापस आएगा। क्लियर है? ऐसी ट्रेड डिस्काउंट के बारे में बता दिया। एक और डिस्काउंट होता है स्पेशल डिस्काउंट, एक होता है कमोडिटी डिस्काउंट, वो किताब में नहीं है। स्पेशल डिस्काउंट क्या होता है, स्पेशल कस्टमर को देते हैं, एडिशनल डिस्काउंट दे देते हैं। और कमोडिटी डिस्काउंट क्या होता है, जैसे सर्फ के साथ बाल्टी फ्री, वो कंपनी दे रही है, हम नहीं दे रहे, ठीक है। कुरकुरे के पैकेट में 25% एक्स्ट्रा फ्री, तो वो जो फ्री आ रहा है, वो जो भी चीज़ आ रही है वो कमोडिटी डिस्काउंट वो कंपनी से ही आ रही है। चाय पत्ती के साथ एक वो डब्बा फ्री, चम्मच free, cup free, Coca Cola के साथ ग्लास फ्री, तो वो सब कंपनी दे रही है, वो हम नहीं दे रहे। फिर आता है बैड डेप्ट्स। बैड डेप्ट्स वो अमाउंट होता है जो डेप्ट्स जो हमें पैसा नहीं देते या जिनसे पैसा मिलने की कोई संभावना नहीं है, जो अमाउंट हमारा डूब गया उसे कहेंगे बैड डेप्ट्स। वो डेप्ट जिससे भविष्य में मिलने की कोई संभावना नहीं है, जो पैसा हमारा डूब गया उसे क्या कहेंगे हम, बैड डेप्ट्स। नेक्स्ट आता है बैलेंस शीट, ये तो पढ़ाएंगे। Show the financial position of the business is called balance sheet. Book value, ये तो बुक्स में जो वैल्यू होती है वही बताएंगे। जो हमारी बिल्डिंग है या एसेट्स हैं जो बुक वैल्यू में है, हमारी बैलेंस शीट में जो वैल्यू है उसको कहेंगे बुक वैल्यू। बाकी क्रेडिट डेबिट ये सब आगे पढ़ लेंगे। डेप्रिसिएशन, जैसे जैसे एसेट्स को यूज करते रहते हैं एसेट्स की वैल्यू डाउन होती है, वो डाउन वैल्यू क्या माना जाता है, डेप्रिसिएशन। ठीक है, एंट्री तो आप जनरल एंट्री यहाँ सीखोगे। इंसॉल्वेंट और सॉल्वेंट समझ लो। इंसॉल्वेंट वो व्यक्ति होता है जो अपने डेप्ट्स का पेमेंट नहीं कर पा रहा है, वो इंसॉल्वेंट हो जाता है, दिवालिया जिसे कहते हैं। जो अपनी लायबिलिटी का पेमेंट नहीं कर पा रहा है, जिसको लगातार बिजनेस में लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है तो अपने डेप्ट्स का पेमेंट नहीं कर पा रहा है, तो क्या बन जाएगा, इंसॉल्वेंट। लेकिन सॉल्वेंट वो है जो व्यक्ति अपने डेप्ट्स का पेमेंट कर रहा है, समय पे सारी लायबिलिटी पे कर रहा है, तो वो सॉल्वेंट हो गया।
प्रोप्राइटर जो बिजनेस का मालिक है, ऑनर है, उसे कहते हैं हम प्रोप्राइटर। आई होप समझ में आ गया होगा one shot video. और थैंक यू वेरी मच। अगर चैनल पर मेरे आप फर्स्ट टाइम आए तो बिजनेस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, अच्छा लगेगा। और आने वाले नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। रात 9 बजे मेरी एक वीडियो श्योर शॉट आती है और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट शॉट के साथ, one shot video के साथ। तब तक के लिए thank you very much, love you all, Vande Mataram, जय भारत।